और उत्तर प्रदेश कांग्रेस के प्रशिक्षण से पराक्रम महाअभियान का दूसरा चरण आज से शुरू हो रहा है। तीस हजार पदाधिकारियों को प्रशिक्षित किए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। विधानसभा चुनाव की तैयारियों के सिलसिले में आयोजित इस अभियान के तहत पार्टी सौ ट्रेनिंग कैंपों का आयोजन करेगी, जिसमें तकरीबन तीस हजार पदाधिकारी प्रशिक्षित किए जाने हैं। और अगले साल उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के टिकट के लिए आवेदन करने वालों को पार्टी को ग्यारह हजार रुपए देने होंगे। कांग्रेस पार्टी चुनाव के टिकट के आवेदकों से ये रकम सहयोग राशि के तौर पर ली जाएगी। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू ने सर्कुलर जारी कर इसकी जानकारी दी है। तो 2022 में विधानसभा चुनाव होने हैं और उससे पहले कांग्रेस ने एक सर्कुलर जारी कर दिया है। अब कांग्रेस का टिकट अगर लेना है तो ग्यारह हजार रुपए की राशि अदा करनी होगी। हालांकि कांग्रेस इसे सहायता राशि दे का नाम दे रही है, लेकिन इससे पहले कभी भी कांग्रेस की तरफ से इस तरह का कोई भी सर्कुलर जारी नहीं किया गया था। वो सर्कुलर जो जारी किया गया है वो भी आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर है। अगर आप कांग्रेस की ओर से टिकट लेना चाहते हैं और पार्टी आपको टिकट देना चाहती है तो फिर ग्यारह हजार का भुगतान करना पड़ेगा और उसके बाद पार्टी इसे सहायता राशि के तौर पर डिमांड कर रही है। रामानुज मेरे सहयोगी ज्यादा जानकारी के साथ मेरे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। रामानुज, कांग्रेस की तरफ से एक सर्कुलर जारी किया गया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर कांग्रेस का टिकट चाहिए तो ग्यारह हजार रुपए सहायता राशि देनी होगी।
देखिए संतोष, अगर बात की जाए कि उत्तर प्रदेश में लगातार जो है बत्तीस साल से कांग्रेस जो है वो सत्ता से बाहर है और अभी भी मेरी बात हुई है कुछ देर पहले ही अजय कुमार लल्लू से, जो प्रदेश अध्यक्ष, उन्होंने साफ कहा कि ये सहायता राशि है और वो सभी राजनीतिक दल लेते हैं और चाहे समाजवादी पार्टी इक्यावन हजार का लगा रही है और पहली बार जो है कांग्रेस ने ग्यारह हजार का जो है सहायता शुल्क जो है वो एक तरीके से लगाया है।
हम्म।
जो भी आवेदन करेगा वो इस ग्यारह हजार की राशि को जमा कराएगा, ड्राफ्ट या आरटीजीएस कराएगा। तो जाहिर सी बात है कि एक खाता है जिसको प्रदेश अध्यक्ष के नाम से खोला हुआ है और उसके अंदर जो है ये सहायता राशि जमा कराएगी। वो साफ कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में सत्ता से बाहर है, लेकिन कहीं ना कहीं जो है ये राशि जो जमा होगी उससे चुनाव के लिए तैयारी की जाएंगी और इसके साथ साथ जो है उन लोगों की सिलेक्शन हो जाएगी जो कैंडिडेट वाकई चुनाव लड़ने में इच्छुक है, क्योंकि कई जो कैंडिडेट लगातार इससे पहले अगर देखा जाए तो कांग्रेस अपना पैसा देकर जो है कैंडिडेट को चुनाव लड़ाती थी, उनका प्रचार प्रसार का जो सारी सामग्री देती थी, लेकिन कई लोग होते दल बदल करके जब चुनाव हार जाते थे तो वो कहीं ना कहीं दूसरे दलों में चले जाते थे। लेकिन अब जो है कहीं ना कहीं कांग्रेस ने ये स्ट्रेटजी अपनाई है अब प्रदेश अध्यक्ष ने साफ बोला कि उत्तर प्रदेश के अंदर अब जिसको भी चुनाव में टिकट चाहिए वो ग्यारह हजार का सहायता शुल्क देगा और उसके बाद ही उसके नाम को कंसीडर किया जाएगा। इससे दो फायदे होंगे कांग्रेस को, जो अजय कुमार लल्लू ने कहा, एक कि वो लोग सिलेक्ट होंगे, उन लोगों का जो है इच्छुक होंगे जो वाकई चुनाव लड़ना चाहते हैं, जो मेहनत करना चाहते हैं।
रामानुज, एक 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 चीज क्लियर करिए, ग्यारह हजार रुपए आवेदन के लिए ग्यारह हजार रुपए देने होंगे या टिकट के लिए ग्यारह हजार देने होंगे?
देखिए, आवेदन के लिए ग्यारह हजार रुपए देने हैं, ये आवेदन का ही ड्राफ्ट है कि आवेदन का जो पूरा खाका दिया है।
अगर कांग्रेस से कांग्रेस से चुनाव लड़ना चाहते हैं उसके लिए ग्यारह हजार रुपए देने होंगे, उसके बाद पार्टी तय करेगी कि आपको टिकट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा।
जाहिर सी बात है संतोष की ये आवेदन शुल्क है और इसमें जो भी प्रत्याशी अपने अपने नाम का नामांकन, जो अपने अपने नाम भरेंगे उनको जो है ग्यारह ग्यारह हजार रुपए का शुल्क जमा कराना पड़ेगा और ड्राफ्ट के जरिए जमा कराना पड़ेगा।
अच्छा,
और इतना ही नहीं, उन्होंने साफ बोला कि समाजवादी पार्टी में इक्यावन हजार का ड्राफ्ट जमा कराया जाता है जो भी इच्छुक होता है, लेकिन कांग्रेस ने ये पहली बार उत्तर प्रदेश के अंदर शुरू किया है कि ग्यारह हजार रुपये का ड्राफ्ट जो है वो जमा कराया जाएगा, उन प्रत्याशियों के नाम रखे जाएंगे और प्रत्याशियों की क्या कंसीडर किया जाएगा।
हम्म,
अगर एक विधानसभा से दस बारह प्रत्याशी होते हैं और और भी क्राइटेरिया जो कांग्रेस ने रखा है इस बार जो है चुनाव के दौरान प्रत्याशियों का, अगर वो फुलफिल करते हैं तो ही जो है उनको टिकट मिल सकती है। उससे पार्टी की राय भी ली जाएगी और आम लोग जो आम जो पार्टी पदाधिकारी उनसे भी राय ली जाएगी। और इतना ही नहीं, क्षेत्र में जिला अध्यक्ष, ब्लॉक अध्यक्ष, इन सबसे जो है इस बार इस राय ली जाएगी कि आखिर क्या ये कैंडिडेट जीत सकता है या नहीं जीत सकता या क्या स्थिति इसकी है, ये सारी जानकारी ली जाएगी। लेकिन उसके पहले जो है जो भी आवेदन करेगा उसको ग्यारह हजार का शुल्क देना पड़ेगा। और साफ कहा है कि चुनाव के अंदर खर्चे हैं, तमाम व्यवस्थाएं लगती हैं, उसके लिए सब किया जा रहा है ताकि पार्टी फंड की अगर बात की जाए कांग्रेस के उत्तर प्रदेश के अंदर उसको बढ़ाया जाए। और इतना ही नहीं, इच्छुक जो होगा, जो वास्तव में चुनाव लड़ना चाहता होगा, जो वाकई कांग्रेस की नीति से जुड़ना चाहता होगा, वही इसमें आवेदन करेंगे। सारी बातें जो अजय कुमार लल्लू ने साफ कहा कि ऐसे में उत्तर प्रदेश के अंदर बत्तीस साल से जो बाहर कांग्रेस चल रही है उसके लिए जो है क्राइसिस हो सकती है कि बजट की क्राइसिस हो, लेकिन उस बजट की क्राइसिस को पूरा करने के लिए भी ये कवायद है। जी संतोष।
अवनीश, इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए जनतंत्र टीवी ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।